नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार में। तो डियर, यहाँ पे हम लोग क्वेश्चंस देख रहे थे स्ट्रेसेस इन बीम में किस तरीके से जो है हम लोग कैलकुलेट करते हैं। अगर कोई सेक्शन दे दिया बीम का, हो सकता है रेक्टेंगुलर सेक्शन हो, सर्कुलर सेक्शन हो, ट्रायंगुलर सेक्शंस हो, या आई सेक्शन हो, या ट्रेपेजोइडल सेक्शन हो। अलग-अलग सेक्शंस पे जो है हम लोग अलग-अलग फॉर्मूले जो है देखे थे कि किस तरीके से जो है कैलकुलेट किया जाता है। आप लोगों ने बहुत अच्छा प्यार दिया, आप लोगों ने अच्छा खासा उस पर जो है, अ, व्यू लाया, कई सारे लोगों के साथ आपने शेयर किया। और आप लोग का ये रिक्वेस्ट था कि सर कुछ Numerical भी करवा दीजिए ताकि उस पर बेस्ड अगर एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है तो हम लोगों को कुछ हेल्प हो सके। तो देखो यहाँ पे आपके सामने क्वेश्चन है, three planks each fifty into twenty M M है ना, fifty M M and twenty M M, two hundred M M है, सॉरी टू हंड्रेड एम एम है, are arranged in form I section. मतलब तीन प्लैंक है यानी तीन सेक्शन है, एक ये है ना पहला सेक्शन, दूसरा सेक्शन और ये हो गया तीसरा सेक्शन। तीन गो सेक्शंस है और तीनों को इस तरीके से रखा गया है, अरेंज किया गया है कि वो एक आई सेक्शंस को फॉर्म कर रहा है। The section is subjected to a shear force चौदह हज़ार न्यूटन। जो shear force है यानी एस का जो वैल्यू है ये हमारा है चौदह हज़ार newton. Suggest all alternate rectangular section of the same material so that same shear force. यहाँ पे जो मटेरियल है सेक्शन वन, सेक्शन टू, सेक्शन थ्री, जो प्लैंक्स लिए ये तीनों का ही मटेरियल सेम है। इसका मतलब कि उस पे जो लगने वाले shear force हैं वो भी हमारा सेम होने वाला है। तो देखो आई सेक्शंस का हम लोग जो है अगर बात किया जाए मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने की, तो उसका फॉर्मूला होता है B H Q by twelve. क्या फॉर्मूला होता है? B H Q by twelve. ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने का फॉर्मूला होता है। उसके बाद सेंट्रॉइडल डिस्टेंस आप निकालो, क्या आएगा। उसके बाद आप एरिया निकालोगे, क्या आएगा। उसके बाद एरिया इनटू सेंट्रॉइडल डिस्टेंस करोगे, क्या आएगा। देन आप फाइनली पुट करोगे tau is equal to shear force into area into centroidal distance by I into Y. तो एक तो तरीका ये हो गया, आप इस तरीके से जो है क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। बट दूसरा तरीका आपके सामने अगर आई सेक्शंस अगर इस तरीके का है और उस आई सेक्शंस में कुछ नहीं लिखा गया है कि कहाँ पे क्या दिया गया है, किस पॉइंट पे हमें shear force निकालना है, तो उस कंडीशन में एक और आसान तरीका है क्वेश्चंस को सॉल्व करने का, वो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। तीन तरीकाएँ हैं, तीनों तरीका से आपका जो shear force निकलेगा वो सेम ही निकलेगा, बट मेनली दो फार्मूला ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए है। तो देखो क्या करेंगे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने का अगर इस तरीके का सेक्शन दिया गया है, हमें ये नहीं बताया गया है कि किस सेक्शंस में हमें जो है जो है shear stress निकालना है, तो हम कहीं पे भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो I is equal to formula हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे B D Q minus D by two into B Q. यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे बी, ये 200 प्लस 50 प्लस 50 तो 300 प्लस, यहाँ पे हम लोग उल्टा ले लिए हैं, यहाँ पे उल्टा ले लेते हैं, ये हो गया डी और ये हो गया बी, ठीक है। इसको हम लोग बी मानकर चल रहे हैं तो इस को लेकर चलते हैं। तो ये जो है 200 का है, ठीक है, तो इंटू 200 का Q minus D by two, D by two क्या हो जाएगा, तो अब स्मॉल डी है यानी सिर्फ और सिर्फ वेव पोर्शन वाला नहीं, पूरा का डी बाई टू कैपिटल में ही हम लोग लेंगे यहाँ पे पूरा, ठीक है, कैपिटल डी बाई और ये बी क्यू, तो यहाँ पे आ जाएगा डेढ़ सौ गुने दो सौ का क्यूब, उल्टा यहाँ पे हो गया बी डी क्यू है, ठीक है, तो यहाँ पे 300 का क्यूब होगा। तो यहाँ से कैलकुलेट करोगे तो आएगा 35 गुने ten power seven M M के पावर फोर। ये हमारा मोमेंट इनर्शिया ऑफ मोमेंट निकल गया। डायरेक्ट फॉर्म मतलब डायरेक्ट ये फॉर्मूला आप पुट कर सकते हो, कहीं पे भी कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट ये फॉर्मूला पुट करो, आपका ये रिजल्ट आ जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया। वैसे आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया पहले वाई वार निकालो, एरिया निकालो, उसके बाद आई निकालो, तो आप इस तरीके से भी निकाल सकते हो, या फिर बी और एच क्यू बाई ट्वेल्व इस फार्मूला का भी यूज करके आप निकाल सकते हो। तो ये डिपेंड करता है कि आप एग्ज़ाम में कौन सा तरीका से क्वेश्चन सॉल्व करते हो, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे कुछ स्टेप्स बता रहा हूँ जो कि अगर आप समझ लेते हैं तो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाएगा। अब एरिया इंटू वाई आर निकालेंगे तो ये क्या रहेगा, वॉल्यूम हमारे मिलेगा एक तरीके से, ओके। तो ये हो जाएगा B into T into wave length यानी W B by two plus T square into wave length by two, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा बी जो है हमारा कितना दिया गया है 200, टी दिया गया है थिकनेस 50 गुने विड्थ ऑफ वेव, वेव का जो है ये कितना है 200, तो 200 बटा 2 यानी 100 आ जाएगा, प्लस ये 50 का स्क्वायर इंटू 100। तो यहाँ पे जब कैलकुलेट करोगे तो इसका वैल्यू आएगा 150 गुने ten power four M M cube, okay. तो हम लोगों को क्या पता चल गया, आई पता चल गया, ये पता चल गया। अब निकालना है tau is equal to shear force into area into Y bar by I into B. अब यहाँ पे ये जो बी लेंगे, सपोज that हमें जो है इस सेक्शंस का निकालना है, इस टॉप वाला फ्लेंज वाला सेक्शन का, तो फ्लेंज वाला सेक्शन में इसका विड्थ ले लेंगे, ठीक है, 200। और अगर सेक्शन 2 का निकालना है तो सेक्शन 2 का जो है इसका विड्थ 50 हम लोग ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा, मान लो कि हम सेक्शन 2 में निकाल रहे हैं तो shear फोर्स हो जाएगा 14,000 गुने एरिया इंटू वाई बार जो है दिया गया है पंद्रह सौ पंद्रह यानी डेढ़ सौ गुने ten power four divided by हमारा आ जाएगा, आई निकाले हैं 35 गुने टेन पावर सेवन गुने बी ले लेते हैं 50, ठीक है। हम वेव पोर्शन में यहाँ पे निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे जब कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू आएगा 1.2 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो ये हमारा टाउ निकल गया, यानी shear फोर्स निकल गया। ये किस, किस सेक्शंस में निकला, तो वेव पोर्शन में निकला, एट न्यूट्रल एक्सिस पे हम लोग निकाले हैं। किस पे, न्यूट्रल एक्सिस पे। तो जब न्यूट्रल एक्सिस पे निकाले हैं तो ये हमारा क्या आएगा, ये मैक्सिमम shear स्ट्रेस हमारा जो है निकल कर आ जाएगा। तो ये तो एक तरीका हुआ, इस तरीके से भी हम लोग बना सकते हैं। एक और तरीका है जिसका यूज करके जो है हम लोग बना सकते हैं, वो तरीका है डायरेक्ट जो इंड फॉर्मूला मैंने आपको जो बताया था उसका यूज करके आप बना सकते हो। वो फॉर्मूला मैंने क्या बताया था कि अगर हमें टाउ निकालना है फ्लेंज के केस में, फ्लेंज पोर्शन में, फ्लेंज पोर्शन में टाउ निकालना है तो उस कंडीशन में S by two I into D square by four minus D square, ये फॉर्मूला हम लोग करते हैं। सॉरी, यहाँ पे y होगा, y स्क्वायर, ओके। एंड अगर वेव पोर्शन में निकालना है, ठीक है, वेव पोर्शन में निकालना है तो tau is equal to S by eight I into B by B into D square minus small d square plus S by two I into D square by four minus Y square. ये हो गया, ये हमारा वेव पोर्शन में आ गया, ये हमारा फ्लेंज पोर्शन में आ गया। कई बार क्वेश्चंस क्या बोलता है कि ये मान लो हमारा आई सेक्शन है, ठीक है, ये हमारा आई सेक्शन है और इस आई सेक्शन पे वेव और फ्लेंज पोर्शन के इस पॉइंट पे निकालना है, ये यहाँ पे जो इंडिकेट कर रहे हैं इस पॉइंट पे ए पे निकालना है। तो उस कंडीशन में क्या करेंगे हम लोग, या तो इसको मानकर चलेंगे कि वो ज्वाइंट पे तो है लेकिन वेव में है, या फिर उसको मानकर चलेंगे ज्वाइंट पे तो है लेकिन थोड़ा सा ऊपर, मतलब वेव फ्लेंज में है तो उसको पॉजिटिव मान लेंगे और वेव में है तो इस सेक्शंस के अलॉन्ग हम लोग निगेटिव मान लेंगे। तो थोड़ा सा या तो ऊपर या तो नीचे लेकर हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो अगर फ्लेंज के केस में मेजर करेंगे, ठीक है, अगर फ्लेंज लेकर मेजर करेंगे तो हमारा ये बी बाई बी नहीं होगा और ये ऐड नहीं होगा, ठीक है। बट अगर वेव लेकर चलेंगे तो ये पूरा हमारा वहाँ पे ऐड होगा, ये पूरा हमारा वहाँ पे ऐड हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से जो है हमें कैलकुलेट करना है और इस पे जो है आपका क्वेश्चंस में भी पूछेगा आपके एग्जाम्स में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करेंगे। Thank you.